अख्ले श्यादों का बैयान कार नहीं पल्टी सरकार पलटने से बचाए गई अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें हमारा चैनल कभी न्यूस और बेल आइकन टैप करें अगर आप अपने साथ रिचा कमल यूबई के हिस्ट्री शीटर विकास दुबबे यंकाॉंटर में मारा गया पुलिस के मताबिक कानपुर लाय जाते समय, पुलिस के काफिले की एक गाड़ी पलटने पर गिंगस चर्व विकास दुबे ने मौके से फरार होने की कोशिश की, जिसके बाद मुट भेड में विकास की मौत हो गई गुरुवार दोपहर बाद विकास दुबे की मद प्रदेश के उजयन से गिरफतारी दिखाई गई थी जिसके बाद उत्तर प्रदेश पुलिस की एक टीम उसे उजयन से कानपूर लेकर लोट रही थी पुलिस ने बताया कि प्रदेश की Special Task Force विकास को उजयन से सडक के रास्ते कानपुर लेकर आ रही थी जब गाली पलट गई अभियुक्त ने भागने की कोशिश की तो पुलिस को गोली चलानी पड़ी विकास दुबे की मौत के बाद तमाम नेताओं की प्रत्क्रिया भी सामने आने लगी है यूपी के पूर्व मुकमंत्री अकलेश यादो ने ट्वीट किया दरसल ये कार नहीं पलटी है राज खुलने से सरकार पलटने से बचाई गई है कॉंग्रेस महसचिव प्रियंका गांधी ने भी विकास दुबे के एंकाउंटर पर सवाल उठाते हुए पूछा है अपराधी का अन्थ हो गया अपराध और उसको सरक्षर देने वाले लोगों का क्या शिफशेना नेता प्रियंका चतुरवेदी ने लिखा न रहेगा बास न बजेगी बासुरी जम्बु कश्मीर नेशनल कॉन्फरेंस के नेता उमर अब्दुल्लाह ने टुईट किया मरे हुए आदमी कोई कहानी नहीं सुनाते हैं गीतकार स्वानन्द किरकिरे ने भी इस घटना पर टुईट किया है उन्होंने लिखा कोई लेखक ऐसा सीन लिख दे तो बोलेंगे बड़ा फिल्मी है पुलिस ने अपनी कहानी में और क्या बताया कानपुर रेज के आई जी मोहित अगरवाल ने विकास दुबे के मारे जाने की पुष्टी की है उन्होंने कहा कि इस एंकाउंटर में चार पुलिस कर्मी भी घायल हुए है जिनका कानपुर के CSC अस्पताल मेला चल रहा है यूपी पुलिस ने बताया कि इस घटना का पूरा ब्योरा देने के लिए पुलिस प्रेस कॉन्फरेंस करेगी और इस बारे में विस्तार से बताया जाएगा